नमस्ते आप सभी को आज हम जो है दुबारा से एक और चैप्टर लेके आये हैं Class 11th Biology का जिसका नाम है Chemical Coordination and Integration ये जो है ये जो आपे कहा सकता हो कि वीडियो रहने वाला है CBSC 2024 एक्जाम के हिसाब से रहने वाला है तो इसमें वही topics जो है cover up कराए जाएंगे जिसकी जो है आपे कहा सकते हो कि majorly बहुत ज़ादा जरूरत है दुसरी चीज ये कि ये जो chapter होने वाला यानि कि ये lecture होने वाला ये हम लोग का जो है one या two shots में होने वाले हैं और basic ही आप ही कह सकते हो कि इसमें जो है बहुत ज़ादा जो है NCRT कही topics और NCRT कही points को जो है highlight करके बताये जाएंगे ठीक है तो hopefully जो है आप लोग copy pen साथ में लेके बैठे ताकि एक proper notes बन सके और notes बनने से मेरा मतलब ये है कि exam के point of view से जो है ये सारे important points जो है होते हैं ठीक है तो कहने का मतलब ये है कि chapter जो है हम लोग का chemical coordination and integration है तो basically आप ही कह सकता हो कि जो chapter होने वाला है ये कुछ marks का जो exam में जो है clarify करके आते हैं इसके बहुत ज़्यादा simple questions आते हैं like आप ही कह सकते हो कि किस तरीके से जो है chemical coordination होते हैं हमारी body में hormones के क्या-क्या functions होते हैं ऐसे कौन-कौन से glands हैं जो हमाई body में work करते हैं और कौन-कौन से ऐसे majorly glands हैं जिनके बारे में हम लोग इस chapter के अंदर बात करने वाले हैं तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अब्ले में सबसे पहले आपने कह सकता हैं कि endocrine gland से ठीक है endocrine gland के गर में बात करूं तो इसको जो है ductless gland भी बोला जाता है देखो वचो ductless का मतलब होता है यहाँ पे कि कोई भी ऐसी चीज ठीक है कोई भी ऐसी product को या किसी भी आपर कह सकते हो कि hormone को जो भी चीज आपर कह सकते हो कि direct blood stream में जो है release कर दे direct blood stream में जो है secret कर दे उस चीज को कहते है ductless जो हमारा endocrine gland होता है यह ductless gland है ठीक है दूसरी चीज यह कि the endocrine system that secret their product hormone ठीक है direct into the blood यानि कि यह अपने products को अपने hormones को जो यह लोग बनाते है उसको कहा direct आप गा सकते हो कि secret करते है रिलीज करना तो कहां पर सबसे सबसे और सबसे आप एक सकते हो कि direct blood stream में जाकर यानि कि जहां से जो आप एक हमाई जो blood होती है उनके अंदर ही जाके जो है direct यह क्या करते है जो hormones होती है उनको जो है secret करते है और रिलीज करते हैं बेसेखली आप पर कह सकता हो कि हम लोग जो हैं इन मेजर्स एंडोक्राइम ग्रेंट के वालों पढ़ने वाले जिसमें सबसेखला हमारा आ रहा है पीनल ग्रेंट दूसरा है पिट्यूट्री ग्रेंट मास्टर ऑफ ओल ग्रेंट के भी नाम से जाना जाता है चीक है तीसला है पेंक्रियांस फिर है ओवरीज फिर थायरोड फिर पैरा थायरोड हाइपोथेलमस एडर नर्ड और भी जो छूटे हुए होंगे एक दो हॉर्मोंस उनकी भी जो हम लोग आप पर कहा सकते हो कि बात इस लेक्चर में करने वाले तो यह लेक्चर जो है बहुत ही ज्यादा आप जो है इसको लिख लो ठीक है और अगया समझ में आए तो वीडियो को एक बार रिपीट पर जाकर देख लेना अब हम लोग जो है आगे बात करते हैं हम लोग बात करते हैं होर्मोंस के बारे में तो बेसिकली बात होता का इसको आराम से समझना it is some type of chemicals that coordinate different functions in our body by carrying messages through our blood to our organs skin and muscles and other tissues actually में क्या है कि यह हमारे body मेंने एक तरगा chemicals होते हैं ठीक है जो कि किसी भी आप पे कह सकते हो कि gland द्वारा जो है release किये जाते है यान कि gland द्वारा release किये गए ऐसे chemicals जिसको हम लोगोंने नाम दे रखा है hormones यह क्या करते हैं हमारे body में different types के functions को जो आप पे कह सकते हो कि करवाने में या करने में मदद करतें ठीक है basically आप पे कह सकते हो कि ये जो है किस तरीके से अपने functions को करते हैं यह messages भेजते हैं कि भाई हाप करो आपर र mukत आ गया है आप इस काम को और करसीड कर सकते हो ठीक है बेसिकली आप ही कह सकते हो, कि यह time to time यानि कि अपने सही समय पे release होते हैं और सही समय पे release होके सही functions को अपनाते यानकी सही type के आप ही कह सकते हो, कि जितने भी process होते हैं उन सब को करने में मदद करते हैं अगर एक बार के लिए जो है ठीक कि अगर कोई हॉर्मोन ना रिलीज हो तो इससे जो है बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जैसे कि अगर हम बात करें इंसुलीन हॉर्मोन की पैंक्रियास से रिलीज होते हैं अगर वो ना release हो तो आपके कह सकते हो कि जो persons होते हैं वो diabetes इन सब के जो है यानि की sugar इन सब की जो है आपके कह सकते हो कि मरीज हो जाते हैं छी कि सिरफ एक hormone का release ना होने के वेशे तो ऐसे ही धेट सारे hormone हमारी body में होते हैं जो कि आप पर कह सकते हो कि glens द्वारा इंक्रीज किये जाते हैं और साथ ही आप पर कह सकते हो कि हमाई body में different type के functions को coordinate करने में यां की करवाने में मदद करते हैं उसके बाद हम लोग बात करते हैं अपने सबसे और अभी थक के सबसे important topic पर अभी topic जो है चलने वाला है सही से तो इसको जो है अच्छे समझना और अच्छे से लिख भी लेना अगर यहाँ पर writing समझ में ना रही है तो आप comment box में में से doubt पूस सकते हो आप लिख देना जो है मैं उस पर क्या गरूँगा एक छोटी सी जो है ठीक है एक separate video ले आउँगा अगर आपको कोई भी topic समझ में ना आ रहा हो तो चलिए आगे बात करते हैं human endocrine system human endocrine system में सबसे पहला जो system हम लोग ने जो gland किया है उसे हम लोग कहते है hypothalamus चीक है देखो यह कहां present होता है it is a bezel part of diens phalon forebrain यानि कि आप पर कह सकते हो कि यह जो है हमारे brain पर आभी आपको एक screen पर एक brain का image दिख रहा होगा तो hopefully आप लोग को जो है image वो समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से यहां पर hypothalamus को located किया गया है ठीक है तो image देखने के बाद आए यहां पर बात करते हैं यह क्या करता है यह regulate करता है wide range of body functions यानि कि body के बहुत सारे आपे कह सकते हो कि functions को जो है यह regulate यानि कि उनको करने का काम करता है ठीक है उसके बाद आपे कह सकते हो कि second line यह कह रहा है कि नियूरो सिकेटरी सेल्स ठीक है नियूरो सिकेटरी सेल्स पर्ड्यूज हॉर्मोन्स विच राइगुलेट सिंथे साइज एंड सिक्रीशन ऑफ प्यूर्टी हॉर्मोन्स अब देखो बच्छो हाइपो थैलमिस एक ऐसा ग्लैंड है जो बेसिकली आप कह सकते हो कि हमारे फोर बेन के बेजल पार्ट पर जो है लोकेटेड होता है तो अब अगर फोर बेन के बेजल पार्ट पर अपनाते हैं जिसमें से एक जो काम है इनका पर कह सकते हो कि होर्मोन को सिक्रीट करना तो आप यहां पर कह सकते हो कि है इस तरीके से फॉंक्शन करता होफुली आप लोग को समझ में आ रहा होगा ठीक है उसके बाद देखो यहां आते हैं टू टाइप के जो है होर्मोन होते हैं इसके पास ठीक है पहला रिलीजिंग होर्मोन जिसमें GnRH होता है इसका full form अभी आप लोगों के screen पे आ रहा होगा ठीक है और दूसरा होता है inhibitory hormones जिसको हम लोग आप पे कहा सकते एक्जामपल लिख सकते है somatostatin ठीक है तो यह दोनों ही hormone जो आप पे कहा सकते हो कि hypothalamus द्वारा जो है release किये जाते है ठीक है hopefully जो आप लोगों को यह जो है lecture समझ में आ रहा होगा तो आप लोग जो इसे note कर लो में side hurt जाता हूं फिर हम लोग आगे बात करते हैं यह अगला जो हम लोग का endocrine gland का जो gland है वो है pituitary gland master of all gland भी इसको कहा जाता है क्योंकि यह जो है बहुत सारे और भी gland के functions को करता है सबसे पहले लोग बात करते हैं इसकी location की तो यह located का होता है located in the bonny cavity यानि कि जिसे हम लोग जो है sealer twist का कहते है and attached to the hypothalamus by a stack यानि कि कहने का मतलब यह है कि अगर आप अभी जो है अपने screen पे अगर image देखो ब्रेन की तो आप लोगों जो साब साब दिख रहा होगा कि pituitry gland जो है एक bonny cavity यानि कि आप कहा सकते हो कि हड्यों से जो है बने हुआ खाली जगह पे located होता है ठीक है जिसका नाम होता है सेला टूरिस का अब यह जो है आपके कहा सकते हो कि hypothalamus से भी जो है attach होता है तो image देखने के बाद हम लोग यहां पर बात करते हैं उसके बाद second point यह कह रहा है कि over secretion of GH यानि की कहने का मतलब यह है कि अगर जो है ग्रोफट कर जाती है और अगर आप पही कहा सकता हो कि इसका joh low secretion होता है कि ग्रोफ hormone को क्ब cap Suzanne होता है तो इसके खांड़ ऑर डिलिज को कहते है नो में गिगांट सब्सक्रेथियुझ टीक है और ज्यादा का मीघर रिलीज 555 आप피 में सब्सक्र पिट्यूटरी ग्लैंट और भी आपके काई सकते हो कि ग्लैंट के फॉंक्शन को अपनाता है इसे यह जो इसको थीज़न ग्रोफ अफ ओल ग्लेंट का भी दर्जाद या ग्या है ठीक है प्रोलैक्टेट डिया यंद्की पी आर एल पी यांल इसका शूर्ट फोर्म है ठीक है प्रोलाप्टिंग जो है रागूलेट ग्रोफ ऑफ मैमरी ग्लेंट ऑफ मेर्मिर्ण ओफ मिल्क एन दैन्ट घी उसे चीछ यह है formation of milk in them यानि कि जो है आपके सकते हो कि मिल्क का जो है formation करता है ठीक है उसके बनाव लोग बात करते हैं पाफ़े पॉइंट के जिसे हम लोग जो है कहते हैं टी एस यानि कि थायरोड सामेलेटिंग हॉर्मोन ठीक है थायरोड सामेलेटिंग हॉर्मोन इसका एक लेखने भी करता है बनाता भी है और रिलीज भी करता है थायरोड हॉर्मोन को ठीक है कहां से फ्रॉंग थायरोड ग्लेंड लेंड यानि कि थायरोड सामेलेटिंग हॉर्मोन क्या काम करता है सेंथैसाइस करता है और सिक्रीशन यानि कि रिलीज का काम करता है किसके बात करते हैं ACTH, Adrenocorticorticorticortic hormone ठीक है तो यह आप एक आप एक सकतों कि नाम याद कर लेना आप लोग भी ठीक है यह क्या करता है साइमल्ट और सिंथेटिसाइज करता है एं सिक्रीट करता है स्ट्रॉइड हॉर्मोन को ठीक है इस्ट्रॉइड हॉर्मोन यानि कि कहने का मतलब यह है कि एक तरह का ऐसा जो है आप divers को करता है संक्राइब बनता कहा है किसके दवरा कॉर्टेक्स को पूरा करते हैं लाइज की जिसे लिट्मीनाइज फॉर्मोन दूसरा बात करते हैं ऐस फॉनिकल simulating hormone ठीक है यह क्या करते हैं यह gonadal activity को पूरा करते हैं ठीक है LH और FSH यह जो है बहुत सारे आपके कहसे सकते हो कि gonadal activities को जो है पूरा करते हैं अभी gonadal activity क्या होता है कुछ दी बच्चों सरीर में इस्ट्रोइड hormone और आपके सकते हो कि gametogenesis का जो प्रोसर्स होता है उस activity को ही जो है गonadal activity के नाम से जाने जाता है ठीक है इन सब lines को जो है आप अराम से पढ़ लेना है सारे के सारे प्रिट्यूट्री कहीं पार्ट है अभी आपको जो है message कि अगर हम आप ही कह सकते हो की बात करें तो MSH भी तरह के ऐसा होर्मोन होता है अगर हम MSH की बात करें ठीक है तो MSH जो पर कह सकते हो की Milanocyte-simulating hormone इसका फुल-फॉल होता है Milanocyte-simulating hormone ठीक है basically इसका काम क्या होता है ध्यान से समझना इसको यह जो है पॉइंट में आप लोगों के लिखा हुआ है तो MSH app as a melanocytes and regulate pigmentation of the skin यानि कि कहने का मतलब यह है कि skin पे जो pigmentation आती है यह उसके regulates और आप एक सकते हो कि उसको जो सेक्रेशन में काम करता है ठीक है उसके बाद second जो point है वो है oxytocin ठीक है act as smooth muscles of our body and simulate their contraction यानि कि कहने का मतलब यह है कि भाई जो oxytocin hormone है आप लोगा यह हमारे जो है body को इस muscles को जो है smooth बनाने में काम करता है और उनके जो है contraction यान कि जो वो सुकुडते हैं उनके यह भी जो आप पर कह सकते हो कि proper functions करके रखता है उसके बाद अगला जो point आप लोगो अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा और वो है vasopressin, act on kidney enzymes, reabsorption of water and electrolytes by the distal tube ठेक है and hence reduce loss of water through urine, so it is also called ADH यानि कि कहने का मतलब यह है कि vasopressin एक ऐसा आप है कह सकते हो कि functions को अपनाते हैं जो हमारी body में जो है extra urine यानि कि extra water को loss होने से बचाता है in the form of electrolytes ठेक है और यह काम किसके द्वारा होता है distal tubules के द्वारा होता है distal tubules याद रखना बचो यह questions जो है बहुत ज्यादा important है so it is also called ADH दूसरी चीज यह कि आपे कह सकते हो हो कि यहां पर जो इसका नाम ADH भी पढ़ा ठीक है तो ADH का जो आप पर कह सकते हो कि जो full form है वो है antidiuretic hormone होगा antidiuretic hormone ठीक है तो यह जो है pituitary gland के बारे में थी ठीक है आगे हम लोग और भी बाते करते हैं उसके बाद आगे चलते हैं hopefully जो है आप लोगो समझ में आ रहा होगा इसे note कर लो आप इसे screen पर आके और उसे भी note कर ले जो भी मैंने point बताएं आप लोगो ठीक है लोग जो है endocrine gland के जो है आप ही कह सकते हो कि अंगली gland के बारे बात करते है जिसको हम लोग कहते है thyroid gland ठीक है तो सबसे पहले जो है आपके screen पर एक image आ रहा होगा thyroid gland का तो आप लोग जो है देख सकते हो कि जो वो किस तरीके से located होते हैं ठीक है तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जो है two lobs located on either side of trachea यान कि trachea के आप पर कह सकते हो कि दोनों तरफ located होते हैं यान के रहते हैं ठीक है these lobs are connected with thin flaps of connective tissue यान कि अब अगर आप बोट पर देखेंगे तो इसके बारे में बहुत सारी बाते लिख रखें जो कि exam के point of view से बहुत जाना important है ठीक है और अगर आपको exam में बहुत inform हो गया होगा कि कि इधर आपर कह सकते हो कि जो trachiens होती है यान कि आप कहा लोकेटे लोहता है यान कि किस location पर होता है ठीक है तो लुड़ींी хоч सकते हो कि अबर पर कह सारीयोजी जान बात करते हैं पहले point के वारे में thyroid gland is composed of follicle and stromal tissue यानि कि आप पर गया सकता हो कि ये जो है दो चीजों से मिलके बनता है follicle से और stromal tissue से मिलके बनता है उसके बाद second point ये कहा रहा है कि follicular cell synthesize two hormone यानि कि ये जो है दो तरह के hormone को बनाता है ठीक है synthesize करता है पहला जो है वो है T4 और दूसरा जो है वो है T3 इसके बारे में आप लोग जो है other classes में जो है बहुत अच्छी तरीक से आने का आने वाले classes में जो बहुत अच्छी तरीक से पड़ोगे बट अभी आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो दो hormones है ठीक है ये आपके कहा सकते हो कि follicular cells गवारा ही जो है बनाय जाते synthesize किये जाते उसको ठीक है उसके बाद जो है कह रहा है कि iodine is essential for normal hormone synthesize in the thyroid देखे भाई thyroid gland जो है आपके कह सकते हो कि आपके कह सकते हो कि एक ऐसा hormone release करता है जिसमें iodine की बहुत जरूर पड़ती है तो अगर आप सही मात्रा में जो अपने body को iodine दोगे तो वह जो आपके कह सकते हो कि thyroid gland जायो बहुत अच्छी तरीके सा hormone को चीज़ों को पूरा प्रोसस में लेकर आता है पहला होता है है अगर आप पे सकते हैं आप पूछ भी सकता है डिफिकेंसी ओफ हॉर्मोन जैसे कि हम लोग को जो है गहिंगा नाम की बिमारी होती है अभी जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है वही आपके कहा सकता हो कि गोईटर बिमारी है उसके बाद सेकेंड पे आओ और देखते हैं हाइपर थाइरोडिजन ठीक है तो इसमें क्या हो जाता है कि हाई लेवल ऑफ थाइरोड इन आवर बॉड़ी जो है मनदब बनने लग जा है और दूसरा है हाइपर थाइरोड जब आपके कहा सकता हो कि थाइरोड जो है इसका जो लेवल होता हो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है उसके बाद बात करते हैं रोल ओफ थाइरोड हॉर्मोन की ठीक है तो भाई देखो यहाँ पर मैंने सुर्फ मेजर्स रोल को लिख र झात पर सकते हो कि रैगूलेशन ओफ बैजल मैटाबॉलिक रेट याई कि हमारे अंदर जो मेटाबॉलीक रेट चरह रहा है उनको का रैगूलेशन करने का काम भी थायरोड ग्लेंड का ही होता है दूसरा है प्रोसेस ऑफ आर भी सी फॉरमेशन यानिकि हमारे अंदर जो आ इसा इसलिए क्योंकि देखो बच्छो अगर यह तीन चीज आपका सकते हो कि इसका नुकसान हो सकता है तो इसलिए आपका सकते हो कि यह तीनों के मेटाबॉलिजम को ठीक है थीक है सिक्रीत करता है प्रोटीन हॉर्मोन को जिसे आप लोग जो है थायो केल्की टॉRichton के बारे में लियर बात करते इनकर रहले चुकात करते हैं अगली हॉर्मोन यानि के अगली गलें university बात सबसे पहला आता है पर आता थाइम आके अपर एक एक दिख रहा होगा वह पर आप पर कह सकते हो कि पवर करते हैं यहां पर बाहरा है तो पर फोर थायर घ्लेंड प्रिजव on the back side of the thyroid gland यानि कि thyroid gland के जो है back side पे जो है चार parathyroid gland जो है locate करते हैं वो भी pair में यानि कि आप पे कह सकते हो कि एक एक pair में ठीक है जो यह locate करते हैं यह क्या काम करते हैं इस secret peptide hormone यानि कि यह जो एक तरह का peptide hormone जो है release करते हैं it is regulated by circulating level of calcium ions ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि parathyroid जो gland से हमारे parathyroid जो gland से हमारे वो regulated होते हैं जो हमारे blood में आपे कह सकते हो कि calcium ions जो move करते हैं जो circulate करते हैं उनकी वजल से ठीक है उसके बाद आपे कह सकते हो कि काम क्या करते हैं it increase CA2 plus level in the blood यानि कि यह हमारे body में calcium 2 plus ions यानि कि level को जो है increase करके रखते हैं ठीक है it is also stimulates reabsorption of calcium by renal tubules and increase calcium ion by absorption of the digested food यानि कि कहने का मतलब यह है कि यह जो है आपे कह सकते हो कि renal tubules द्वारा जो है ठीक है reabsorption करते है calcium ions का ठीक है और दूसरी चीज है कि हमारे जो ह्नाओन पर कह सकते हों pistis हमारे digestive food है उनसे जुह आपे कह सकते हों कि यह Calcium ions को जो है gain करते हैं छीक है यानि कि आपे कह सकते हो कि अच्वाप करते हैं उसके बास बतिते हैं थामस gland की है थामस gland का भी यह न्वह स्क्रीन पर एक image दिखा होगा to तो वो है thymus gland का ही image है वो ठीक है तो उस image को देखने के बाद हम लोग जो है बात करते हैं यहाँ पे levelar structure होता है located between lungs ठीक है image में आप लोगों को जो है देखने को मिला ही होगा कि जो है में मदद करते हैं ठीक है एक तरह के हर्मोन को रिलीज करते हैं जिस हर्मोन का नाम है ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि अगर हमाई बॉड़ी में थाइमोसिल्स की कमी होती है तो यह हमारे इम्यून सिस्टम को भी वीक कर सकता है यह वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा होगा ठीक है तो इसको जो है इसको जो है प्रॉपर नोट्स बना ले ताकि जो है आने वाले एक्जाम्स में आप लोग को जो है प्रॉब्लम ना देखने को मिले हम लोग बात करते हैं एंडर्ण की ठीक है एंडोक्राइन ग्लेंड का एक और ग्लेंड आप यह कह सकते हो कि जो है डेनल ग्लेंड है और वन अप्ट आप यह सकता हो कि इंपोर्टेंड में से एक आता है ऑग्जाम्स में जो है कोशंस भी बहुत अच्छी तरीके से आपते कह सकते हो कि पूछता है तो अभी जो आप लोग इसक्रीन पर देख पा रहे हैं हो यही हम लोग का जो है इंडर्न अधे बोड पर बात करते हैं देखो पहली जो लाइन कह रहा है कि वन पेर ओफ एड़नेल ग्लेंड वन एड़नेल पार्ट पर देखने की एड़नेल ग्लेंड का जो है एक किड्नी के एंटेरियर पार्ट पर होता है दूसरी चीज़ यह जो है दो तरह के टिशू से बनता है लोके सेंट्रल पार्ट होता है करें दूसरा एड्रनल कोंटेक्स चेह के सेंट्रल पार्ट होता है और दूसरा कि इसले करूँ to stress or emergency. यानि कि कहने का मतलब यह है कि बचो, जब हम लोगों को या तो stress या emergency या आप़े कह सकता हो कि कोई भी आप़े कह सकता हो कि randomly कोई भी actions होता है, तो उस दोरान जो है एक hormone release होता है, adrenal gland से जिसे कहते है, adrenal line hormone. ठीक है, कहने का मतलब यह है कि these are secreted in response to stress and emergency इसी लिए stress कम लिया करो आप लोग का ठीक है stress जो है आप पर कह सकते होगी कम लिया करो आप लोग का adrenaline hormone कम निकलेगा ठीक है उसके बाद आप पर कह सकते हो कि इनको एक औलब से नाम दिया गया जिसे कहते है emergency hormone ठीक है role of these hormone increase alertness यानि के आप गह सकते हो कि इन hormone को क्या-क्या role हो सकता है increase alertness यानि कि हम लोग को आप पर कह सकते हो कि alert कर देता है ठीक है increase heartbeat जब भी हम लोग डर लगता है या हम लोग किसे से जूट बोलते तो हमारी heartbeat वह increase हो जाती है ठीक है उसके बाद strength of क्याना में हर्ट कॉंट्राक्शन एंड रेट ओफ रिस्पिरेशन यानि कि रिस्पिरेशन की रेट को भी यह कंट्रोल करता है ठीक है तो यह अगर आप से कोई भी पूछें कि वड़ी दर रोल ओफ एडनल ग्लेंड ठीक है या फिर आपके सकते हो कि जो है जो यह रिलीज कर ग्लाइकोजन लिपिट्स एंड प्रोटीण यह हमाई बॉड़ी में इसचिमुलेट करता है यानि कि ब्रेक करता है ग्लाइकोजन ग्लाइकोजन को लिपीड्स को और प्रोटी fullest को ठीक है इस स्ट्रक्चल को 3 पार्ट थे मिलेयरत है इसका अबनल ग्लेंड अटे स्ट्रक् जो कि आउटर पार्ट होता है जो कि आप लोग के स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा ठीके अडर्नल कॉर्टेक्स रिलीज करता है मनी हॉर्मोन इसलिए जो इसे कोंटिक को के देगते हैं ठीक है ौट important point जिसे मैं NCRT से बहुत अची तरीके से चांट के लिए के आया हूँ hopefully आप लोगो समझ में आ रहा होगा जो उन सा topic या जो उन सा word आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं इसको मतलब जो है समझा दूंगा अगर कोई topic होगा तो उस पर एक separate video जरूर ले क्या होगा ठीक है आप इसे note कर लेजे पाकि एक proper notes बन सके ठीक है फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अब हम लोग जो है अगले gland के बारे बात करता है जिसका नाम है pancreas ठीक है देखो pancreas का होता है basically अभी जो है आपके screen पर दिख रहा होगा ठीक है तो pancreas जो है अगर हम यहां की बात करें ठीक है तो pancreas जो हूँ composite gland में से एक है यानि कि आप एक सकते हो कि endocrine gland और exocrine यह दोनों में ही जो है आप एक सकते हो कि अपनी भूमी का अपने रोल को जो है प्ले करता है ठीक है endocrine pancreas consists isolate of longer hands यानि की कहने का मतलब यह है कि जो endocrine आप पर कह सकते हो कि pancreas होते है इनके ओपर क्या होते है कि isolates होती है isolates कि कि होती है longer hands की होती है और एक से दो million आप एक सकता हो कि longer hands जो है ठीक है आपको जो आप पर कह सकता हो कि एक pancreas में जो है isolate में देखने को मिल जाएगा अभी जो आप लोग का स्क्रीन पर दिख रहा है longer hands उसी को कहते है ठीक है उसके बार हम लोग बात करते करा हूं ठीक है दो टायप के cell जो है present होते है लेंग है इस में पहला alpha cells जिससे आप एक सकता हो कि जो की release secret करता है Glucogone ठीक है दूसरा होता है betasels जो कि increase आप एक से करता है insulin को ठीक है पहला alpha cells दूसरा आप एक सकता हो कि beta cells तीसरा होता है हों कि स्टो एक भी पैर्लीज करते हैं एक पैंक्रियाटिक पॉलीपेपटीड अपने को यह आपके अपने का सकता हो कि यह झूरुत नहीं है इससे आप लोग की निर्वेश अपने करता है इसकी यह जो करता है इन्सुलीन को अब भूर्मोन होता है नॉर्मल ब्लॉड ग्लॉकोस लेवल को यानि कि आप एक ऐसा थो हो कि हमारे ब्लॉड में जो जो नॉर्मल लेवल जो होती है उसको को जो है maintain करके रखता है यह तीसरे प्रॉइंट के अगर हम बात करें तो इट एप एज ऑन लिवर यानि कि आप पर कह सकते हो कि यह जो है लिवर सेल्स पर जो है एक करता है यह करता है दूसरी चीज यह इस्टिमुलेट्स करता है ग्लाइकोगेनो लेसिस यानि कि आप पर कह सकते हो कि रिजर्टिंग इन्क्रीज ब्लेड सुगर लेवल ठीक है उसके बार हम लोग बात करते हैं इंसुलीन की और इंसुलीन करता है उसके बाद यह क्या करता है प्ले रोल इन रेगुलेशन ऑफ ग्लुकोज जिसे हम लोग है हमियो स्टैटिस कहते है ठीक है तो कहने का मतलग यह है कि यह जह है ग्लुकोज के तूरियोके रेगुलेशन में भी जो अपना रोल प्ले करता है उसके बार तीसरा पॉइंट एप्अस हैं पांडाइव क्याना मैं है है पैटोसाइटि ठीक है अडिपोसाइड थीए जो है तीसरे पॉइंट यह कर रहा है कि यह जो है दो तरीकों से रियक्ट करता है ठीक है हेपाटोसाइज एंड एडिपोसाइज चौथा पॉइंट यह कि it also stimulates conversion of glucose to glycosin ठीक है तो यह आप यह कह सकते हो कि कि यहें जो है convert करता है glucose को किस से किसमे glucose से ग्लाइकोजन में ठीक है तो यह सारे काम जो है pancreas के है hopefully आप लगो को समझ में आ रहे होंगे ठीक है क्यों कि आप सकते हो अगे क्या सकते हो अगे बात करते हो है तेस्ट के बारे में गे यह क्या हो प्रिजेंट ने होता है और endocrine gland भी होता है ठीक यह जो है compose होता है seminiferous tubules और आपर कहा सकते हो कि stromal tissue से ठीक है जिसे हम लोग intestinal tissue के भी नाम से जानते हैं ठीक है यानि की compose का मतला होता है यह बनता है seminiferous tubules और आपर कहा सकते हो कि stromal tissue से latin cells are present in the inter tubular space which produce a group of hormone called androgens या फिर आपर कहा सकते हो कि testosterone तो कहने का मतलब यह है कि भाई इसके अंदर जो है बहुत तरह के cells present होते हैं ठीक है जो कि आपर कहा सकते हो कि एक तरह के hormone को बनाते हैं जिस hormone को कहते हैं androgens और दूसरी बास हमें कहें तो testosterone ठीक है तो testosterone दूसरी या द्रोजयं वोग कैसे करता है एट आप रैगे लेचस podia teoto को एक अगरिका सकते हैं कि फेसज मोइस पर चाहिए और कृषक यांट की जो हो है पर रहे हैं रहे हो जाता यह जाता है ठीक है उसके बारम बात करते हैं इन आप पर गया सकते हो को कि Males Kanja वह है Testis Gland होते हैं वैसे ही Females Kanja Ovarie Gland होते हैं तो Ovarie Gland के भी बारे बात कर लेते हैं Ovarie Gland का सकते हो कि a pair of ovary located in the Abdomen Area तो आप लोग समझते हैं ठीक है तो यह वाली आप पर का सकते हो कि बात जो हम लोग तो देख चुके हैं अब्डॉमेन एरिया वाली उसके बाद करते हैं प्राइमरी फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है यह ठीक है प्रड्यूस्ट टू टू ग्रूप ऑफ इस्ट्रोजन और प्रो इस्ट्रोजन जो है आपके कहा सकता हो कि रिलीज करता है यह दो तरह के होर्मोन जो जो है दौ टरह की चिज़ों से बनता है पहला ओवेरियन फॉलिकल और आपके कहुदा कि दूसरा जो है उस्ट्रोबन पॉइंट और है इसे लिखलों के बान जो है आपके बात करते हैं जो घरकी ओवरी का जो आपके कहा सकते हो कि दो पार्ट बच गए थे जिसमें जो है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दो तरह कि आपके कहा सकते हो कि जो है ठीक होर्मोन आते हैं जिसमें सबसे पहला जो आपके कहा सकते हो कि जो एस्ट्रोजन है यह क्या करता है मैमरी ग्लेंड क करता है मैमरी ग्लेंड करता है इस तिमिलेट करता है ग्रोथ को ग्रोइंग ऑफ ओवेरियन फॉलीकल को यानि कि इन सब के जो आप पर कह सकते हो कि मिल्क से क्रेशन को तो यह दो काम जो आप क्या सकता हो कि यह सारे काम जो है यह मैंने सरफ मेजरली काम लिखे हैं जो कि एक्जाम के पॉइंट व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि इन्हें आप जो अच्छे से याद कर सकते हैं असान भासा में लास्ट जो एंडोप्राइन पर बंवाट करता है मेलेट करता है धिlevant के करने में तु है कुछ रिदं को क्छ आपको साधरों के बॉड़ी के जो है कुछ पीनिंट क्लेंट एक मिल्ट करो एक तरह क्यों कर्ता क्या क्या दैएक करता है। बड्क करने काया कायो घुट साकते हो B वो भी melatonin hormone ही करता है तो अभी जो इस chapter के दो और topic important बच रहे हैं ठीक है जिसमें से सबसे important है mechanism of hormone action जिसमें से questions जो उतरते हैं हर साल ठीक है तो उसके लिए एक separate सी video बनाने पड़ेगी तब तक अगर आप लोग को जो है ये सारी चीज़े समझ में आई हैं तो ये सारी चीज़े note करके जाना notes अच्छे से बनाओ क्योंकि जितना अच्छा notes होगा उतनी अच्छी पढ़ाई होगी और problem कहीं पे भी नहीं आएगी ठीक है तो पढ़ता रहिए ठीक है अगली video जो है बहुत जल्द आएगी पढ़ता रहिए तब तक के लिए all the very very best आप समय को ठीक है चलिए से note करके जाएए